हाय दोस्तों, welcome to another episode of four vlogs. तो आज आ चुकी है मेरे पास गाड़ी Suzuki V Strom two fifty और आज इस गाड़ी की है 1st service. तो आज हम देखने की कोशिश करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि ये जो पर्टिकुलरली जो ये गाड़ी है, ये सर्विसिंग की कॉस्टिंग इसकी कैसी रहती है, क्या सर्विसिंग की डिटेलिंग्स हैं और क्या इसकी प्राइसिंग आती है। तो आ चुके हैं हम लोग pacholi suzuki gurgaon. तो देख सकते हैं आप, ये राजीव चौक पे आउटलेट है, सर्विस सेंटर नीचे ही है और ऊपर है सेल्स का आउटलेट। तो आज करवाते हैं इस गाड़ी की 1st service, देखते हैं इसकी क्या कॉस्टिंग वगैरह आती है और उस आपको पूरी डिटेल देते रहेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो में। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं।
Slowly kisses passing by the river.
तो गाइज़ अब हमारे साथ आ चुके हैं यहाँ के service adviser Rajesh ji. Rajesh ji, welcome to four vlogs. तो इस गाड़ी की 1st service होनी है, तो कुछ ज़रा अगर आप हमको बताएं इसमें क्या चार्जेस होंगे, क्या एक्सपेंस आएगा और क्या है, क्या क्या होने वाला है, कुछ थोड़ा सा आइडिया दें।
इसमें नॉर्मल सर्विस सर आपका इंजन ऑयल चेंज होता है, ऑयल फिल्टर चेंज होता है, एयर फिल्टर क्लीन होगा, then chain spray और चैन लुब्रिकेंट वगैरह होती है।
ओके, चेन लुब्रिकेंट वगैरह है।
हाँ जी, चैन वगैरह टाइट वगैरह होती है।
अच्छा ओके, तो क्या इसका अप्रॉक्सीमेट एस्टिमेशन वगैरह क्या रहेगा?
इसमें इसका जो आपका जो अमाउंट आता है करीबन करीबन ट्वेल्व हंड्रेड समथिंग के आसपास आपका एस्टिमेट आता है सर्विस का।
एस्टिमेटेड ट्वेल्व हंड्रेड के आसपास का है।
हाँ जी, जिसमें आपका इंजन ऑयल हो गया, आपका चैन लुब्रिकेशन हो गई और आपकी ये हो गया आपका
ओके, ऑयल फिल्टर हो गया और एयर फिल्टर क्लीनिंग वगैरह, और बाकी सस्पेंशन वगैरह जो भी है आप सब टाइट वाइट करके देखते हो।
एयर फिल्टर। हाँ जी, बाकी हाँ जी, जो अगर कोई क्वेरी होती है कस्टमर की वो भी बता दी जाती है कि भाई इसका जी पी आर एस कैसे काम करता है या पेट्रोल टैंक की कैपेबिलिटी कितनी है, ये जो होती है
ओके ठीक है, तो मतलब अगर कोई और बेसिक प्रॉब्लम नहीं है तो यही इसकी एस्टिमेट यही आता है।
ये एस्टिमेट आता है।
अच्छा, इसमें ऑयल कौन सा पड़ता है? फुली सिंथेटिक पड़ता है या फुली सिंथेटिक ऑयल पड़ता है?
हाँ जी सर, हाँ जी सर, इसके अंदर वो भी कंपनी का अपना ही आता है, suzuki का एस आर के नाम से आता है।
ओके हाँ, Suzuki Suzuki Ecstar nine thousand डालते हैं।
हाँ जी, नहीं वो आ, उसमें डलता है दस तीस चालीस के आसपास।
नहीं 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 नहीं, मॉडल नंबर Ecstar nine thousand, हाँ वही वही कह रहा था।
हाँ जी,
तो चलिए गाइज, तो तकरीबन हमें पता चल गया है कि तकरीबन बारह सौ रुपये के आसपास का एस्टिमेशन आना चाहिए। तो अब चलते हैं, आइए बे की तरफ गाड़ी लगवाते हैं। और कितना टाइम लगेगा इसको करने में?
हाँ one hour sir.
One hour के आसपास। तो आइए इस गाड़ी को सर्विस कराते हैं और देखते हैं क्या क्या होने वाला है। सो गाइज अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सेंटर स्टैंड लगाया जा रहा है इस गाड़ी पे, क्योंकि ये ऑफ रोडिंग व्हीकल है तो इसमें सेंटर स्टैंड नहीं आता है, तो स्टैंड लगा के फिर इसको जो है सेंटर स्टैंड पे सेट करेंगे, जिससे कि इसके बाद इसकी सर्विस हो सके। तो अभी एक बार ये स्टैंड सेट हो जाता है, फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ आगे का प्रोसेस कि क्या होगा। ये देखिए अब इस तरीके से यहाँ पे ना ये स्टैंड लगाते हैं, और ये लगाने के पीछे का रीज़न ये है कि ये ऑफ रोडिंग व्हीकल है तो स्टैंड जो है वो नीचे रहता है तो वो लगेगा, तो इस वजह से इसमें ये बाय डिफ़ॉल्ट नहीं आता है। तो आइए अभी आगे का प्रोसेस अभी देखते हैं, समझते हैं क्या हो रहा है क्या नहीं। तो अभी दिखाता हूँ आपको आगे का प्रोसेस। ये देखिए अब इसका जो पैडी स्टैंड होता है ये लग चुका है और इसके ऊपर गाड़ी खड़ी हो गई है। तो भैया सबसे पहले आपका नाम बता दीजिए।
मेरा नाम चंदन है सर।
चंदन।
हाँ जी।
चंदन जी क्या क्या करने वाले हो आप इसमें अभी?
इसका सर फिल्टर क्लीन होगा, इंजन ऑयल चेंज होगा सर इसका, और ऑयल फिल्टर चेंज होगा, एयर फिल्टर क्लीन होगा, स्पार्क प्लग क्लीन होगा सर, चेन टाइट होगा, चेन लुब्रिकेशन होएगा सर इसके अंदर, और नॉर्मल चेकअप वगैरह होएगा, लाइटिंग वगैरह चेकअप होएगा इसका।
ओके ठीक है। तो गाइज़ ये ये काम है जो कि इस गाड़ी में होते रहेंगे। तो एज एंड when जैसे जैसे काम होता रहेगा वो मैं आपको दिखाता रहूँगा। तो आप चंदन जी कंटिन्यू कीजिए। तो अब जैसे जैसे जो भी काम होगा वो मैं आपको दिखाता रहूँगा। सो गाइज़ ये देखिए ये खुल गया इसका ये पैनल, और ये रहा इसका एयर फिल्टर जो इसके अंदर था। तो ये एयर फिल्टर बाहर आ गया है। तो ये अभी चेंज होगा, क्लीन होगा?
सर ये क्लीन होगा।
अभी क्लीन होगा, ठीक है ठीक है, कर दीजिए।
Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight we own the road. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat.
तो गाइज़ ये देखिए यहाँ से इस तरीके से कुछ पैनल को अलग किया जाता है, और फिर पैनल को अलग करने के बाद फिर यहाँ पे ये देखिए स्पार्क प्लग है नीचे अंदर, ये रहा, ये यहाँ से स्पार्क प्लग निकाल के क्लीन किया जाएगा। ये सिंगल स्पार्क प्लग होता है ना इनमें? ओके। सो गाइस ये देखिए स्पार्क प्लग क्लीन होके आ चुका है और अब ये वापस इसके अंदर इंस्टॉल कर रहे हैं। काफ़ी कॉम्पैक्ट और काफ़ी यूज़र फ्रेंडली गाड़ी बनाई है कि पैनल खोलिए, काम कीजिए, पैनल वापस लगाइए। तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे ये पैटर्न इसका। तो ये देखिए अब यहाँ पे स्पार्क प्लग टाइट हो रहा है। अब यहाँ स्पार्क प्लग का काम खत्म है इसके बाद, अब इसके बाद इंजन ऑयल और ऑयल फिल्टर। ओके, तो चलिए आगे दिखाते हैं आपको और क्या क्या होने वाला है। सो गाइज ये देख सकते हैं अब आप यहाँ पे, ये देखिए अब इंजन ऑयल चेंज हो रहा है। तो अब इंजन ऑयल चेंज करने के लिए ये है पर्टिकुलर ड्रेन बोल्ट जो कि खोला जा रहा है और इसमें से ऑयल निकाला जाएगा।
चंदन जी कितना ऑयल पड़ता है इसमें?
तो सर बारह सौ एम एल पड़ता है।
बारह सौ एम एल, ओके। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है ऑयल फिल्टर भी निकाला जा रहा है। तो ये देखिए अब ऑयल कम्प्लीटली ड्रेन आउट हो चुका है, थोड़ा सा ऑयल यहाँ निकलेगा अभी ऑयल फिल्टर में से। और ये देखिए, तो ये देख सकते हैं आप कि इस तरीके से ये ऑयल फिल्टर इसमें से निकल चुका है और अब गाड़ी कम्प्लीटली ड्रेन आउट हो चुकी है। तो अब इसमें डालते हैं नया ऑयल, फिर दिखाता हूँ आपको आगे का प्रोसेस। ये देख सकते हैं आप, ये आ गया है ऑयल, ये ईक स्टार नाइन थाउजेंड जिसकी मैं बात कर रहा था, this is a fully synthetic engine oil. तो ये एक लीटर अभी दो सौ एम एल और डालेंगे।
हाँ जी।
अच्छा, और इसकी जो कॉस्टिंग है this is six thirty nine rupees. और अगर मैं ऑयल फिल्टर की बात करूं तो इसकी कॉस्टिंग है मात्र चालीस रुपये। तो गाइस काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव है, चालीस रुपये का ऑयल फिल्टर है और छः सौ चालीस का ये ऑयल है। और मेरे ख्याल से और जो भी दो सौ एम एल और पड़ेगा शायद, तो सौ सवा सौ रुपये का ऑयल और पड़ेगा। तो अब ये पड़ने देते हैं, फिर देखते हैं आगे का प्रोसेस। ये गाइज ये देखिए गाइज, तो बचा हुआ दो सौ एम एल ऑयल भी ला के डाल दिया गया है। तो ये ऑयल पूरा हो चुका है अब इसमें बारह सौ एम एल। तो फाइनली गाड़ी की सर्विस में आप बेसिक, चंदन भाई अब इसके बाद क्या करने वाले हो आप?
सर इसकी चेन टाइट होगा।
चेन टाइट करोगे, चेन स्प्रे, चेन लूप और फिर जनरल टाइट वाइट करोगे।
हाँ जी।
अच्छा ठीक है। तो ये देखिए ये भी अब हो चुका है काम। तो गाइस ये देखिए अब चेन यहाँ पे जो है ये टाइट की जा रही है। तो अब ये देखिए चेन टाइट होने के बाद इसके बाद चेन क्लीन और लूप है ना। तो गाइज अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सारे जितने भी इलेक्ट्रिकल्स हैं सबको चेक कर रहे हैं, लाइट्स वगैरह सब चेक की जा रही हैं, स्विचेस इलेक्ट्रिकल्स का सारी एक बार फंक्शनैलिटी चेक कर रहे हैं कि इसमें कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है, कोई एबनॉर्मल साउंड वगैरह तो नहीं है, ब्रेक वगैरह सब टेस्ट कर रहे हैं। तो let's see क्या आता है निकल के। तो गाइज अब आप देख सकते हैं यहाँ पे ये देखिए चेन की जो है क्लीनिंग की जा रही है, क्लीनर लगा के चेन को पूरी तरीके से क्लीन किया जा रहा है, जिससे कि एक बार ये चेन बहुत प्रॉपरली क्लीन हो जाएगी तो उसके बाद फिर इसको वॉशिंग पे डालेंगे गाड़ी को और फिर उसके बाद एंड में लूप वगैरह भी करेंगे। कुछ और काम रह रहा है गाड़ी में?
वॉशिंग रहेगा।
वॉशिंग और लूप करना रह रहा है, ठीक है। तो चलिए फिर गाइज अब जा रही है गाड़ी वॉशिंग की तरफ, वॉशिंग होके आएगी तब दिखाएंगे आगे का लास्ट प्रोसेस।
अब ये देखिए यहाँ पे चेन लूब होने वाला है, तो ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे चेन लूब होने वाला है। सो गाइस फाइनली ये देखिए आप देख सकते हैं कि बिल आ चुका है। इसमें oil filter, air filter, oil, chain cleaning, lubrication सारी चीज़ें मिला के तो अप्रॉक्सीमेट हमें तकरीबन ग्यारह सौ रुपये का बिल बताया गया था। और अब यहाँ पे आप देखें तो ये आया है हमारा 1st service का bill, that is one zero eight five, जिसमें कम्प्लीटली सिंथेटिक इंजन ऑयल पड़ा है और इसके साथ साथ ऑयल फिल्टर चेंज हुआ है, एयर फिल्टर क्लीनिंग, बाकी और सारे पार्ट्स की चेकिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है। तो मेरे हिसाब से one zero eight five is a very valid amount for a two hundred and fifty C C bike और with completely synthetic engine oil. तो डेफिनेटली मैं कहूँगा कि यहाँ पे suzuki की जो सर्विस कॉस्ट है वो काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव है। Like air filter, oil filter आप देखिए पैंतीस रुपये का, which is very very cost effective. So उम्मीद करता हूँ आपको आज का ये हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप भी अपनी बाइक सर्विस कराना चाहते हैं तो आ सकते हैं pacholi suzuki Gurgaon. This outlet is based out at two places. Number one Rajiv Chowk पे है और दूसरा outlet new railway road Gurgaon. So with this note, this is me Nitin signing off for the day. मिलेंगे आपसे बहुत जल्दी एक और नए वीडियो में। Till then stay tuned, stay safe, stay secure. Goodbye.